300 किलो मेटर की दूजी तो वो ऐसे ही नहीं आई है उनको स्ट्राटिजी के लिए लाया गया है लाकर उन जगहों पर बिठाया गया है जो जगह हमारा अभिन अंग है अगर आपके घर में कुछ पागल खुतों के जुन्द को जबदसी लाके बिठा दिया जाएगा और आप क कुछ नहीं करेंगे तो आपका क्या ह्च्ष्रह होगा बस इतनी सी बात समझने की है इसमें ना देश्भक्ति की बात है ना सेक्लिक रिदम की बात है ना ही दो किषे आपके और में कौन रहेगा यह आप के लिए कोई भी दूसरा मारिकाला नहीं है जोई डिसाइट कर सकता है वो डिसाइट तब करेगा जब हम आँख मीज़ के बैठे रहेंगे और किसी और को यह हग देगे कि आँख हमारे लिए नेड़ने करें तो हम क्या करेंगे यह हमें जानना है क्या हम आँख मुझगर हाथ पर हाथ रहेंगे या हम इखटे खड़े होकर अपनी आवाज लखेंगे और हम सक्षम हैं उनसे लड़ने करें क्या हम तैयार हैं क्या हम जानते हैं हमें खत्रा किन से हैं और जिनको हम आतनक्वादी या कुछ लोग शर्णार्थी कह रहे हैं वो शर्णार्थी नहीं है वो घुसपैटिये हैं जिनको जबादस्ती आपके शेत्र में लाया गया है आपके उपर हाथी होने के क्योंकि अगर वो आपके लड़ेगे तो ना हम पाकिस्तान को ब्लेम कर सकते हैं ना हम बंगलादेश को ब्रेंट कर सकते हैं ना हम यूएन में गुहार लगा सकते हैं क्योंकि उनकी तो कोई जड़ा ही नहीं है ना उनका कोई देश है ना उनकी कोई अलग हो बस वो चालिस हजार है जो कि अगले साल के मध्य तक शपन हजार हो जाएगे जब कश्पीली पंदेथ हमारे साथ आते हैं एक वो खाली कराया वहाँ पे सीमित नहीं हुए हो इन्होंने केरल लिया बंगलादेश का सारा हिस्सा बंगाल के और आसाम के रसके से अंदर आता है यहाँ पे नौकरी दूनता है वो सिर्फ हम पे जान लेवा हमले नहीं करते हैं आपकी महिलाओं और बेटियां घर की जो बहुएं और बेटियां है आपकी अपनी बीडी और माँ वोई भी सुरक्षित नहीं है इसके अलावा आप आपकी नौकरी और आपका दियावा कर कुछ भी सुरक्षित नहीं है हर वो चीज सबसीडी के रूप में उनको दी जाएगी आप से पहले उनको प्राथमिक्ता दी जाएगी क्योंकि रोने से माजु पिलाती है ना और उनको तो रोते रेने की आदत हो रोहेंगे आपको देना पड़ेगा आप नहीं देंगे तो वह खटा होके दंदा करेंगे यहां यहां गोल चक्रों पर मस्जित बनाके रखिए उन्होंने आप नहीं तोड़ सकते हैं क्यों हमारे खून में अभी कोई गर्मी बची नहीं है आदि लोग शायद कोमा में हैं मुझे नहीं पता यहां पे कितने लोग जागरित हैं जो खड़े होकर हथियार लेके किसी के घर में डंड भी हो टेल पिलायाबा तो आइडों में कितने लोगों के घर में कोई वेपन है हुआ हैं पर अगर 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 हमें क्टोर्च किसी को चलाना आता है जोगे हहाया कि अगर आपके घर में किसी तरह का कोई हमला हो कि अ आप ज Tutaj हम्ला हो आप कितने करूई吗 पढ़ने के आपके धर में अभी नौइडा में 300 कि आप तो फला ओ योगी जी ने साथ कर वाया उनको वापन की जाया पर कहीं ना आज नौइडा है तो कर दो कहीं और होगा प्रॉब्लम वह जहां है वहां प्रॉब्लम है जहां पर भी वह है कि हम उस्तरह आवाज उठा सकते हैं हम एता है हम्हारे पढ़ोसी को कोई तखीव होती है और पटातव करता है तो मेरे की बैटी किसी में हैरेस किया क्या मेरे को परवा होती है कि मैं जा कर देखू किसमें उसको तन किया पुलिस टाइम पर क्यों नहीं आई हम दस जने वहाँ पर दो दिन गठेंगे देखो शाम को आप इस अगर वह गंदा आएगा तो आज तो इसको परवा है कि मेरे नेबर की बेटी टी आई एस इस भी उसे को में शेश कि ना मताओं अब एक कम्यूनिटी है यह जिन्होंने केरल में कहराना में मालदा में लगातार जहां पर भी वह पहु संख्यक्यक्वे वहां पर विच्छनकारी हर्कते करी उनको ना देश से मतलब है ना पने परोशी से मतलब है ना जिसको वह भाई कहते हैं कहते हैं स्कूल में बड़े हुए और एद के दोराग भाई जांगे के दरे मिले उनको किसी से मतलब है इमोशन नाम की चीज नहीं है उनके उनको सिवाई जिहाद के कुछ समय को ने जाना अब तो मौलदी और मौनाना थुले आम पैगाम देते हैं लोग होगारों की एक फ़ोड़ी ख़बर ले लें महाँ पर इखटे होने बहाले इक एरिया के लोगों से मिले तो सही हमैं अपने आपको स्ट्रॉंग करें और जहां तक हो सके अपने आपको अपनी बहने जो को किसी ना किसी हथियार की ट्रेनिंग जरूर दें कम से कम खलता चाकू पड़ा बर्बाद नहों और आपके सामें आपकी बेगी इस तरह से नहीं है हाल hazard कि बेभाओ तरहूर आपकी है रर्णी यड़ बग снपस्टों प्रेंट नहीं है रर्णी ओपको नहीं है अपने डरूर आप marriage बेडार चाओर आखरो वहत